भारत में लिट्रेसी रेट की बात की जाए तो वो करीब 77.7% है, वहीं पुषो की लिट्रेसी रेट की बात की जाए तो वो 84.7% है और महलाएं केवल 73.3% पर आकर सिमट जाती हैं ये वो महलाएं हैं जो पढ़ने और लिखना जिन्हें दोनों आता है इस में से बहुत कम ही महिलाएं होती हैं जो उच्छिक्षा प्राप्त करती हैं, वो काफी संघर्स करती हैं जिसके बाद उच्छिक्षा के लिए आगे जाती हैं ऐसे में उन महिलाओं को अगर सिक्षन संसान में न शुद्ध पानी मिले न पका हुआ खाना मिले तो सूचिए उन महिलाओं को उन बच्चों को कैसा लगता होगा कुछ ऐसा ही बीएचियू में हो रहा है BHU में PhD स्कॉलर्स अपनी शूद की तयारियां करने के बदले धरने पर बैठी हुई है और उन्हें धरने पर मजबूर किया गया है उनके होस्टल के द्वारा क्योंकि उन्हें होस्टल में ना तो शुद पानी मिल रहा है और ना ही पका हुआ खाना मिल रहा है कल रात से लगातार महिलाएं करीब 200 शात्राएं धरने पर बैठी हुई है और उनकी मांग है कि कुलपती आके उनकी परिशानियों को सुने और उनके समधान का उन्हें आश्वासन तो कम से कम दे ही दे आपको बता दें कि लगातार छात्राएं आरोब लगा रही है कि उन्हें ना तो शुद पानी मिलता है ना ही खाना मिलता है यहां तक कि इस वक्त उन्हें इंटरनेट भी उपलब्द नहीं कराया जा रहा है ऐसे में सूचने को हरव्यक्ती मजबूर हो जाता है कि एक महिला भारत में जब बहुत मेहनत करके बहुत परिष्ट्यम करके उन्हें कितना रोका जाता है उसके बाद भी उच्छ शिक्षा के लिए आगे बढ़ती है उसके बाद उनके साथ ऐसा वहवार किया जाए और कु प्रशी हिंदू विश्विद्याले में लगतार खराब खाने की विरोध में सूमवार से लड़कियां कडाके की ठंड में धरने पर बैठी है न्यूपीजडी गर्स हॉस्टल की 600 से जादा शूद छात्राओं का कुलपती आवास के सामने विरोध प्रदर्शन जारी है मैस में मिले खाने की ठाली को लेकर लड़कियां रात से ही नारे बाजी कर रही हैं उनकी मांग है कि कुलपती खुद आकर उनसे बात करें तभी ओधरना खत्म करेंगे कुलपती आवास के बहार सुरक्षा अधिकारियों और मीडिया को मैस की ठाली दिखाते हुए छात्राओं ने सवाल किया कि क्या शूद छात्राओं को ऐसा घटिया खाना मिलना चाहिए उबले हुए फ्राइड राइस जो की कच्चे हैं वही ओली फूड्स छात्राओं का कहना है कि ये खाना उन्हें काफी नुकसान पहुचाएगा ये धर्णा तब तक जारी रहेगा जब तक कुलपती आके खुद उनकी समस्याओं को सुन नहीं लेती आपको बता दें कि PSD स्कॉलर्स ने नारे बाजी करते वे ये भी बताया कि हर महिने में पांच दिन जो पीरिट्स के होते हैं उस समय भी उन्हें बेहत घटिया खाना दिया जाता है जबकि उस समय महिलाओं को सब से जादा नुट्रेशन और क्वालेटी का खाना खाना चा उन्होंने बताया कि होस्टल के लिए सालाना 20,000 रुपे की मोटी रकम वो जमा करवाते हैं उसके बाद भी उन्हें इस तरीके का घटिया खाना दिया जाता है इसके साथ साथ ही उन्हें धंका और शुद्ध पानी तक नहीं मिलता है मेडिकल की एक छात्रा ने कहा कि हम डॉक्टरी की पढ़ाई करके बियेच्यू जैसी यूनिवर्सिटी में आए दिन भर अस्पताल की ओटी, ओबडी और लैब में काम करते हैं होस्टर आने के बाद ये खराब खाना मिलता है, दिन भर अस्पताल में इलाज करते हैं और रात में मिलता है बिमार करने वाला खाना जबकि होस्टर प्रवंधन 20,000 सालाना फीस लेती हैं, हमारा धर्ना तभी खत्म होगा जब कुलपती आके हमारी शिकायतों को सुनेंगी और वो हमें समस्या की समधान का आश्वासन देंगी जाहे कुछ भी हो ये धर्ना तब तक खत्म नहीं होगा, जब तक हमारी समस्याओं का समधान नहीं हो जाता है इसी तरह की तमाम खबरों और वीडियो को देखने के लिए आप हमारे यूटिब चैनल मॉलिटिक्स को सब्सक्राइब कीजिए, नमस्का